आरोपों प्रत्यारोपों का सिलसिला राजनीति में आम बात है। आए दिन नेता एक दूसरे पर आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन क्या किसी नेता को अपनी ही पार्टी पर आरोप लगाते देखा है? शायद बहुत कम बार ही ऐसा हुआ है कि किसी नेता ने अपनी ही पार्टी पर आरोप लगाए हों। ऐसा एक मामला BJP पार्टी से उभर कर सामने आ रहा है, जहां एक BJP विधायक ने अपनी ही पार्टी पर संगीन आरोप लगाए हैं। कर्नाटक के विजयपुर से भाजपा विधायक Basanagouda Patil Yatnal ने अपनी ही पार्टी को चेतावनी दे डाली है। 26 दिसंबर को पाटिल ने कहा कि अगर उन्हें पार्टी से निकाला गया तो वो कोविड-19 महामारी के दौरान बीएस येदियुरप्पा सरकार में हुए चालीस हजार करोड़ रुपए के कथित घोटालों का खुलासा कर देंगे, साथ ही कई लोगों के नाम भी उजागर कर देंगे। एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक पाटिल ने कहा, मैं उन लोगों के नाम सामने लाऊंगा जिन्होंने पैसा लूटा और कई प्रॉपर्टियां बना ली। बीएस येदियुरप्पा सरकार के दौरान चालीस हजार करोड़ रुपए का गबन किया गया। उन लोगों ने प्रत्येक कोरोना मरीज के लिए 8 से 10 लाख रुपए का बिल बनाया। पाटिल ने आगे बताया कि उस वक्त हमारी सरकार थी, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सत्ता में किसकी सरकार है, चोर तो चोर है। पाटिल ने ये भी आरोप लगाया कि येदियुरप्पा सरकार ने कोरोना महामारी के वक्त 45 रुपए के मास्क के दाम चार सौ पचासी रुपए रखे थे। पाटिल ने कहा, बेंगलुरु में दस हजार बेड्स की व्यवस्था की गई थी, इसके लिए किराए पर दस हजार बेड मंगवाए गए थे। मुझे जब कोरोना हुआ तो मणिपाल अस्पताल ने पाँच लाख अस्सी हजार रुपए मांगे थे। गरीब आदमी इतने पैसे कहां से लाएगा। पीएम मोदी के बारे में प्रतिक्रिया देते हुए पाटिल ने कहा कि देश पीएम मोदी की वजह से बचा है। पाटिल ने कहा, वो मुझे नोटिस दे और मुझे पार्टी से निकालने की कोशिश करे, मैं सभी को बेनकाब कर दूंगा। अगर हर कोई चोर बन जाएगा तो राज्य और देश में कौन बचेगा। देश पीएम मोदी की वजह से बचा है। BJP विधायक Basanagouda Patil ने इस बयान के बाद सीएम सिद्धारमैया की प्रतिक्रिया भी सामने आई। सिद्धारमैया ने कहा, BJP विधायक Basanagouda Patil के साहसिक आरोपों ने हमारे पहले के सबूतों को और पुख्ता कर दिया है। BJP सरकार 40% कमीशन सरकार थी। सीएम सिद्धारमैया ने आगे कहा कि अगर हम यत्नाल के आरोपों पर विचार करें तो ऐसा लगता है कि भ्रष्टाचार हमारे अनुमान से 10 गुना अधिक है। BJP के मंत्रियों का समूह जो हमारे आरोप पर चिल्लाते हुए सामने आए थे वो अब कहां है? भाजपा विधायक के इन आरोप पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।